सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे हैं Cengage कैलकुलस की, जिसका चैप्टर 7 Indefinite Integration की हम बात कर रहे थे, अभी बात कर रहे हैं, जिसकी Concept Application Exercise 7.9 की बात कर रहे हैं। तो देखते हैं उसका नेक्स्ट क्वेश्चन।
देखिए इसका ग्यारहवां क्वेश्चन क्या कहता है। ग्यारहवां कहता है इंटीग्रेट करिए sine square log x d x. Sine square log x को इंटीग्रेट करना है एक्स के रेस्पेक्ट में, यानी साइन स्क्वायर लॉग एक्स का एक्स के सापेक्ष समाकलन करिए। सावधान, हमको नहीं मालूम भाई, प्रॉब्लम यह है कि साइन स्क्वायर एक्स होता तब तो कर लेते, तब भी बहुतों को नहीं मालूम होता है। मतलब आपकी बात कर रहा हूँ, टीचर की बात नहीं कर रहा हूँ। देखिए हम ये जानते हैं कि साइन एक्स का इंटीग्रल कॉज एक्स होता है माइनस का, साइन ए एक्स का minus cos a x by a होता है, ये हम जानते हैं। इस पावर में हमको नहीं मालूम। तो पावर में हमने बताया था कि साइन स्क्वायर करिए चाहे कॉज स्क्वायर करिए, दोनों को कॉस टू एक्स में ब्रेक करेंगे, वो तो बाद में करेंगे ना, पहले एंगल लफड़ा क्रिएट कर रहा है। एंगल जो लफड़ा क्रिएट करे उसको टी मानिए, लेकिन शर्त उसके साथ लगी है कि अगर लफड़े वाले को टी माना तो उसका डेरिवेटिव प्रेजेंट होना चाहिए, जो कि नहीं है, तब भी मानना पड़ेगा। मानते नहीं है तो क्या करें, लफड़ा क्रिएट कर रहा है तो चैलेंज तो करना पड़ेगा, निकल बाहर। नहीं पीट पाएंगे तो पिट के चले आएंगे, तो थोड़ा पहले चैलेंज कर लेते हैं, कहो लॉग एक्स निकल बाहर, मैंने लॉग एक्स को मान लिया टी। आप क्या करें, लॉग एक्स का डेरिवेटिव नहीं है तो कोई बात नहीं, लॉग हटा दूं, एक्स बराबर ई टू पावर टी हो गया, लॉगरिथमिक को एक्सपोनेंशियल में कन्वर्ट कर दिया, बेस की पावर टी बराबर एक्स हो गया, तो dx को क्या लिखेंगे, e to power t d t, काम खत्म, रख दो उठा करके। सो आई बराबर ये हो गया sine square t into e to power t d t. अब हम प्रोडक्ट रूल लगा देंगे, लेकिन फिर लफड़ा गया। ये आपका आईलेट के हिसाब से ये ट्रिग्नोमेट्रिकल है, ये एक्सपोनेंशियल है, हम इसको जो है साइन स्क्वायर को हम मानेंगे फर्स्ट फंक्शन, लेकिन माने कैसे, स्क्वायर करेंगे जब इसको डेरिवेटिव करेंगे two sine t cos t तो दिक्कत क्रिएट करेगा, कर सकता है, ठीक है। तो आप चाहो तो उस तरीके से लगा लो जिस तरीके से हम बताने जा रहे हैं, और चाहो तो ऐसा करो साइन स्क्वायर टी को हटा दो। हमारे पास एक फॉर्मूला है कॉस टू टी का, one minus two sine square t, इसको इधर ले आओ, टू साइन स्क्वायर टी बराबर one minus cos two t, इस टू को अपान ले जाओ, यानी मैं साइन स्क्वायर को हटाई दे रहा हूँ क्योंकि डेरिवेटिव में भी आसान हो जाएगा भाई। अगर हम साइन टी को डिफ्रेंशिएट करेंगे, अगर क्या करना ही पड़ेगा तो वो आसान हो जाएगा ना हमको। तो हम क्या करेंगे, इसमें ई टू पावर टी लिखा रहने देंगे और इसको लिख देंगे हम one minus cos two t by two d t, इसको अलग अलग कर दूं।
One by two e to power t अलग कर देंगे और minus e to power t cos two t d t अलग कर देंगे। इसको अलग अलग इंटीग्रेट कर दूँ। One by two e to power t का integral e to power t minus one by two integral e to power t cos two t d t. अब प्रॉब्लम यहाँ पर एक लफड़ा है कि मैं अगर प्रोडक्ट रूल लगाता हूँ, अगर क्या लगाना ही पड़ेगा, तो ना तो ई टू पावर टी अपनी जगह से हटने वाला है ना कॉस हटने वाला है। कॉस साइन में करेगा, साइन फिर कॉस में आ जाएगा। तो मैं ऐसा कर देता हूँ, तो one by two e to power t minus one by two, इसको हम फिलहाल I one मान ले रहे हैं, इसको I one मान ले रहे हैं और इसको अलग से इंटीग्रेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो अलग से इसको इंटीग्रेट करने जा रहे हैं, ठीक है। अब आपको डायरेक्ट अगर रिजल्ट मालूम है तो लिख दीजिए, लेकिन कब, जब मल्टीपल चॉइस आएगा। अगर थ्योरेटिकल आता है, डिस्क्रिप्टिव आता है तो, तो उसको करना ही पड़ेगा ना। तो I one क्या यहाँ पर है, I one है आपका integral e to power t cos two t d t. I late के हिसाब से ये एक्सपोनेंशियल है, ये ट्रिग्नोमेट्रिकल है। फर्स्ट किसको मानेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिकल को। तो first function cos two t minus, क्या लिख रहा हूं भाई, इंटू सेकेंड का integral e to power t minus first का डिफरेंशिएशन कॉस टू टी का क्या होगा, minus two sine two t, तो प्लस हो जाएगा two sine two t into e to power t का इंटीग्रल ई टू पावर टी, जो भी रिजल्ट आएगा उसका होल इंटीग्रेट कर देंगे। अभी फिर प्रोडक्ट लगाना पड़ेगा, है ना। तो आएगा e to power t into cos two t plus का टू, इसको ब्रैकेट बंद कर दो। फर्स्ट फंक्शन फिर यहाँ पर कौन आएगा, sine two t, sine two t into e to power t का derivative integral e to power t minus sine two t का differentiation two cos two t into e to power t का इंटीग्रल ई टू पावर टी, जो भी रिजल्ट आएगा उसका होल इंटीग्रेशन को ब्रैकेट बंद कर दो। फिलहाल ब्रैकेट खोल दो, फिर देखो क्या आता है, क्या मजा आता है, ठीक है। Is equal to e to power t cos two t plus bracket खोल रहा हूँ two e to power t sine two t minus two two जा four integral e to power t cos two t d t. यहाँ तक गाड़ी पहुँची, पहुँची ना। थोड़ा मैं पढ़ाते वक्त सीरियस रहता हूँ, बहुत ज़्यादा है, है वो नहीं करता हूँ, तो उसको मैनेज करिएगा। और आदत तो है हंसने की बहुत ज़्यादा, लेकिन फिर वीडियो लंबा हो जाएगा, क्योंकि अगर सात आठ मिनट का वीडियो होगा तो दो तीन मिनट हम <laughs> तफड़ी करेंगे, इसलिए तफड़ी नहीं कर रहा हूँ। बाद में देखो ध्यान से, अगर ध्यान से देखें ई भाई साहब, तो ई भाई साहब वही हैं जो ई भाई साहब हैं, सेम है ना। तो इसको हम I one लिख सकते हैं। तो अगले स्टेप क्या करेंगे, इसको I one लिख देंगे। हम इसको बंद कर लेते हैं। अब हम कुछ डायरेक्ट वैल्यू करेंगे, आप अगले स्टेप में लिखेंगे फोर I one हो गया, इधर I one हो गया।
अगले स्टेप में क्या होगा, <coughs> ये फोर आई वन इधर ट्रांसफर होगा, इधर हो जाएगा फाइव आई वन, ये वाला स्टेप हट जाएगा तो फाइव आई वन हो गया। अगले स्टेप में क्या करेंगे, आई वन निकालेंगे तो यहाँ वन बाई फाइव आ जाएगा, तो हम आई वन की जगह ये लिख सकते हैं। समझ में बात आ रही है, one by five e to power t cos two t plus two e to power t sine two t, ठीक है। अब इसको उठा करके यहाँ वैल्यू रख दो, सो बाई क्वेश्चन वन, वन में रखे दे रहे हैं ना, हम इसको रब किए दे रहे हैं, कहीं गलती हो तो मैनेज करिएगा, वैसे है नहीं, कहीं प्लस माइनस गलती हो गई हो। सो बाई क्वेश्चन वन क्या है, आई बराबर इधर है one by two e to power t minus one by two, ऐसा यहाँ की बात कर रहे हैं, ये ई टू पावर टी है, one by two e to power t minus one by two I one, I one का मान क्या है, ये निकला है one by five e to power t cos two t plus two e to power t sine two t, ठीक है। बस थोड़ा सा कैलकुलेशन कर लो, आंसर आ गया आपका। प्लस अब चूंकि इंटीग्रल का साइन हट चुका है इसलिए यहाँ पर कांस्टेंट प्लस कर सकते हैं आप, तो आ जाएगा two e to power t minus one by ten e to power t common, यहाँ पर आएगा cos two t plus two sine two t plus constant. अब आपने जो एज्यूम किया था उसके बारे में बात कर लेते हैं। हमने क्या क्या कहा था, हमने log x to base e को t माना था, e to power t को x माना था। जहां अकेला t है वहां log x लिख दो और जहां e की पावर t है वहां x लिख दो, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, two x minus x by ten cos two t, तो cos टू टी का मान क्या आएगा, log x to base e, ये इसका एंगल है, plus two sine two into log x to base e plus constant, ये आपका आंसर हो गया। एक बार टैली कर लेते हैं तो आंसर आ जाएगा आपका, क्वेश्चन नंबर कौन सा है, एलेवेंथ, आंसर आपका आ रहा है वन बाई टेन, कुछ कॉमन हो सकता है ना, ये चीज़ कॉमन हो सकती है, ब्रैकेट खोल करके ना यही लिखा रहने दो, ठीक है, आंसर ठीक है। एक मिनट जरा आंसर को टेन कर लेते हैं। एक्चुअली में इन्होंने आंसर में पूरे में टेन एलसीएम ले लिया है, आप मत लीजिए, यहीं आंसर छोड़ दीजिए। इन्होंने टेन एलसीएम ले लिया है तो वन बाई टेन बाहर कर दिया तो यहाँ फाइव एक्स हो गया है, ठीक है, तो आप यहीं पर आंसर को छोड़ दीजिएगा, ठीक है। तो this is your answer, this question number eleventh of concept application 7.9। Next in the next video. नमस्कार।